हेलो फ्रेंड्स, मेरे palmistry and astrology video channel पे आपका स्वागत है। तो आज हम एनालिसिस करेंगे सैंड का और चेक करेंगे इसमें क्या-क्या नई चीज़ें हमें सीखने के लिए मिलती हैं। तो एज यूजुअल शुरू करूंगा फिंगर्स के एनालिसिस से, उसके बाद चेक करेंगे फिंगर्स की सेटिंग को एंड माउंट्स को, और सबसे लास्ट में हम चेक करेंगे लाइंस को। इस तरह से पूरे हैंड का जो एनालिसिस है हम कंप्लीट करेंगे। तो चलिए मैं शुरू करने जा रहा हूँ, साथ साथ ड्रॉ करता जाऊंगा आपके लिए ताकि आपको समझने में कोई दिक्कत ना हो। दोस्तों वीडियो शुरू करने से पहले आपको बताना चाहूँगा, यह जो नंबर आपको आपकी स्क्रीन के ऊपर नज़र आ रहा है यह मेरा WhatsApp नंबर है। अगर आप भी अपने हाथ की वीडियो बनवाना चाहते हैं या फ़ोन कंसल्टेशन लेना चाहते हैं तो आप हमें WhatsApp के ज़रिए, सिग्नल के ज़रिए या फिर टेलीग्राम के ज़रिए मैसेज सेंड कर सकते हैं। यहाँ पर आप देख सकते हैं इनकी जो हथेली है कुछ इस तरह से एक स्क्वायरिश शेप में नज़र आ रही है, जो इंडिकेट करती है एक हार्ड वर्किंग टाइप की नेचर को। और अगर इनकी फिंगर्स की बात की जाए तो आप यहाँ पर देख सकते हैं फिंगर्स काफ़ी अच्छी लेंथ में है, काफ़ी अच्छी थिकनेस में नज़र आ रही हैं। यहाँ से आप चेक कर सकते हैं फिंगर्स की थिकनेस को, जो इंडिकेट करती है काफ़ी अच्छी एनर्जी एंड स्टेमिना को। साथ ही साथ सभी फिंगर्स के ऊपर आपको कुछ इस तरह की खड़ी रेखाएं भी नजर आएंगी। इस तरह की रेखाओं का होना दर्शाता है कि नेटिव काफी मिलनसार स्वभाव का रहेगा। ऐसे व्यक्ति काफी अच्छी नेचर वाले होते हैं और दूसरों के साथ बहुत अच्छे से तहजीब से पेश आने वाली नेचर इनकी देखी जा सकती है। अगर हम बात करें पर्टिकुलर फिंगर्स की तो आप यहाँ पर देखेंगे इनकी तर्जनी उंगली लेंथ में काफ़ी अच्छी है, काफ़ी थिक है, जिसकी वजह से ऐसे व्यक्ति काफ़ी नॉलेजेबल होते हैं, एक स्पिरिचुअल टाइप की पर्सनैलिटी, और ऐसे व्यक्ति दूसरों को रास्ता दिखाने वाले होते हैं। बहुत ही अच्छी नेचर ऐसे नेटिव की देखी जा सकती है जिनकी गुरु फिंगर स्ट्रांग हो। बात करें इनकी शनि फिंगर की तो काफ़ी अच्छी लंबाई में शनि फिंगर आपको नजर आएगी। बिल्कुल स्ट्रेट शनि फिंगर दर्शाती है कि ऐसे नेटिव काफ़ी अनुशासन प्रिय होते हैं, डिसिप्लिन पर्सनैलिटी और साथ ही साथ काफ़ी मेहनती नेचर, एक न्यायप्रिय टाइप की पर्सनैलिटी ऐसे व्यक्ति की आपको देखने को मिलेगी। और अपनी इन्हीं खूबियों की वजह से जीवन में काफ़ी अच्छी तरक्की कर पाने में ऐसे नेटिव कामयाब रहते हैं। सूर्य फिंगर की बात की जाए तो बहुत अच्छी लंबाई में सूर्य फिंगर आपको नजर आएगी और यहाँ तक कि इनकी सूर्य फिंगर इनकी तर्जनी उंगली से भी ज़्यादा लंबी आप यहाँ पर देख सकते हैं। सूर्य फिंगर का अधिक लंबाई में होना नेटिव को थोड़ा रिस्क टेकर भी बनाता है। ऐसे व्यक्ति जीवन में रिस्क लेने से नहीं घबराते और कई बार तो अपनी धन की इन्वेस्टमेंट्स के मामले में भी जीवन में रिस्क ले बैठते हैं। अपने धन को ऐसी जगहों पर इन्वेस्ट कर सकते हैं जहां पर लॉस की संभावनाएं भी हों, जैसे शेयर मार्केट है, क्रिप्टो करेंसीज हैं, म्यूचुअल फंड्स ऐसी चीज़ें हैं।
ऐसी जगहों पर भी नेटिव की रुचि देखी जा सकती है। ओवरऑल इस फिंगर का अच्छी लंबाई में होना इंडिकेट करता है कि नेटिव बहुत अच्छा सोशल सर्कल बना पाने में कामयाब रहेगा। साथ ही साथ ऐसे व्यक्ति काफ़ी क्रिएटिव माइंडेड होते हैं, काफ़ी अच्छी आर्टिस्टिक क्वालिटीज भी ऐसे नेटिव के भीतर देखी जा सकती हैं। अगर इनकी मरकरी फिंगर की बात की जाए, आप यहाँ पर देखेंगे मरकरी फिंगर लेंथ में इनके सूर्य फिंगर के टॉप फैलेंज को भी क्रॉस करती हुई नज़र आ रही है। इस तरह की लंबी मरकरी फिंगर का होना इंडिकेट करता है कि नेटिव का बिज़नेस एक्यूमेन काफ़ी स्ट्रांग होगा। ऐसे व्यक्ति के कम्युनिकेशन स्किल्स काफ़ी बेहतर रहते हैं और पूर्व अनुमान लगाने की क्षमता काफ़ी सटीक होती है। ऐसे नेटिव आने वाली घटनाओं का पूर्वानुमान बहुत अच्छे से लगा पाने में अपने जीवन में कामयाब रहते हैं। चलिए आगे बढ़ते हैं और चेक करते हैं इनके सभी माउंट्स को, उसके बाद हम चेक करेंगे इनकी सभी रेखाओं को भी। अगर इनकी फिंगर्स के नीचे एक रेखा ड्रॉ की जाए तो कुछ इस तरह की एक रेखा बनती हुई देख पाएँगे, जिसमें यहाँ पर आप देख सकते हैं इनकी जो मरकरी फिंगर है लो सेट है, जबकि इनकी सूर्य फिंगर, शनि फिंगर और इवन गुरु फिंगर यहाँ पर हमें हल्की सी लो सेट नज़र आ रही है। सूर्य और शनि फिंगर दोनों यहाँ पर काफ़ी हाई सेट हैं। मरकरी फिंगर का लो सेट होना इंडिकेट करता है कि नेटिव की नेचर थोड़ी शाई रह सकती है। ऐसे व्यक्ति की का स्वभाव थोड़ा हेजिटेशन वाला हो सकता है। और बृहस्पति फिंगर का लो सेट होना नेटिव को परिवार की तरफ़ से मिलने वाले सुखों की कमी देता है। यहाँ पर आप देख सकते हैं इनके माउंट्स काफ़ी प्रोमिनेंट हैं। अगर हम मरकरी माउंट की ही बात करें तो काफ़ी उभरा हुआ मरकरी माउंट इनकी हथेली में आपको नज़र आएगा। इस तरह से, इस तरह का मरकरी माउंट होना दर्शाता है कि नेटिव का बिज़नेस एक्यूमेन स्ट्रांग होगा। ऐसे व्यक्ति की कैलकुलेशंस करने की कैपेबिलिटी काफ़ी बेहतर देखी जा सकती है। सूर्य और शनि माउंट के बिल्कुल नीचे आपको एक इस तरह से वलय बनता हुआ नज़र आएगा। इस तरह के वलय को शुक्र वलय यानी गर्डल ऑफ़ वीनस कहा जाता है और ऐसा girdle of venus जिन लोगों की हथेली पर बनता है, ऐसे व्यक्ति काफ़ी लकी होते हैं। ऐसे व्यक्ति के भीतर काफ़ी अच्छी क्रिएटिविटी रहती है और ऐसे व्यक्ति का की रुचि भी एंटरटेनमेंट इंडस्ट्री जैसी चीज़ों में रह सकती है। साथ ही साथ इस शुक्र वलय का बनना नेटिव को थोड़ा मूडी नेचर का बनाता है, थोड़ा मूडी स्वभाव ऐसे व्यक्ति का देखा जा सकता है। मूड स्विंग्स की दिक्कत भी नेटिव को परेशानियाँ दे सकती हैं। अगर हम इनके सूर्य पर्वत की बात करें तो बिल्कुल फ्लैट होता हुआ सूर्य माउंट आप यहाँ पर देख पाएँगे, जिस वजह से यश की कमी नेटिव अपने जीवन में महसूस कर सकता है। इन लोगों का यह माउंट फ्लैट हो और लंबी सूर्य रेखा का अभाव हो। सूर्य रेखा आपको बताना चाहूँगा किस रेखा को हम कहते हैं। अगर किसी व्यक्ति के हाथ में यहाँ से कोई रेखा चलकर सूर्य पर्वत तक पहुँच जाए या कुछ लोगों के हाथ में ये और भी अधिक लंबाई में आपको देखने को मिल सकती है ऐसी रेखा जो सूर्य माउंट तक पहुँच रही हो, नीचे से हथेली में कहीं से भी शुरू होकर, ऐसी रेखा जिन लोगों की हथेली पर होती है, ऐसे व्यक्ति बहुत अच्छा नेम एंड फेम पाते हैं और काफ़ी अच्छी पहचान जीवन में बड़ी आसानी से बना पाते हैं। इस तरह की रेखा का अभाव होना और सूर्य माउंट का बिल्कुल फ्लैट फॉर्मेशन में होना यश को कम करता है। ऐसा व्यक्ति दूसरों के लिए कितना भी काम कर ले, दूसरों की कितनी भी हेल्प कर ले, बदले में कोई एप्रिसिएशन, कोई रिवार्ड नहीं मिल पाता। अगर हम बात करें इनके शनि माउंट की, तो यहाँ पर शनि का एरिया हमें बिल्कुल फ्लैट नजर आ रहा है, जिस वजह से जीवन में मेहनत अधिक रहेगी, लेकिन एक लंबी भाग्य रेखा आप इनके हाथ में देख पाएंगे। यहां से शुरू होने वाली यह रेखा आपको कुछ इस तरह से यहां तक और आगे फिर बढ़ती हुई नजर आएगी। बीच में कुछ हल्का सा गैप होना इंडिकेट करता है कि नेटिव के जीवन में उतार चढ़ाव भी रहेंगे। यहां से चलने वाली रेखा जब भी भाग्य रेखा के साथ आकर जुड़ती है तो यह बाहरी सपोर्ट को इंडिकेट करती है। ऐसा व्यक्ति अपनी फैमिली से बाहरी लोगों की अच्छी सपोर्ट पाता है। इवन लंबी दूरी की यात्राएं भी इस तरह की रेखा की वजह से पॉसिबल रहती हैं। नेटिव को फॉरेन ट्रैवल करने के मौके भी अपने जीवन में कई बार मिल सकते हैं। इनके गुरु पर्वत की बात की जाए तो आप यहां पर देखेंगे भले ही यह माउंट थोड़ा सा लो सेट है, लेकिन यहां पर एक बहुत अच्छी रेखा आपको नजर आएगी जिसको हम प्रोग्रेस लाइन कहते हैं। आपको ड्रॉ कर कर दिखाना चाहूंगा। यह जो रेखा है जीवन रेखा कहलाती है और इसमें से निकलकर कोई रेखा अगर गुरु पर्वत की तरफ चली जाए तो उससे प्रोग्रेस लाइन कहा जाता है। ऐसी प्रोग्रेस लाइन जिन लोगों की हथेली पे कंप्लीट बनती हो, बिल्कुल गहरी नजर आए, तो ऐसे व्यक्ति अपने जीवन में निरंतर प्रोग्रेस कर पाते हैं और बहुत अच्छी ऊंचाई तक जीवन में जरूर पहुंचते हैं। और यहां पर यह आड़ी रेखा आपको नजर आएगी, यह पार्शियल रिंग ऑफ सोलोमन कहलाती है। इस तरह के, इस तरह की रेखा को आंशिक गुरु वलय कहा जाता है। और यहां पर इस तरह का गुरु वलय होना नेटिव की अध्यात्म में रुचि की तरफ इशारा करता है। ऐसे व्यक्ति की रुचि आध्यात्मिक ज्ञान की तरफ रह सकती है। ऐसे व्यक्ति बहुत नॉलेजेबल होते हैं। 40 वर्ष की एज के बाद समाज में काफी अच्छी पहचान बना पाने में कामयाब रहते हैं और काफी अच्छा मान सम्मान भी इन्हें सोसाइटी में जरूर मिल पाता है। लेकिन थोड़ी वैराग्य की भावना ऐसे व्यक्ति के मन में देखी जा सकती है। अगर हम इनकी मेजर लाइंस की बात करें तो आप यहां पर देख पाएंगे इनकी जो हार्ट लाइन है कुछ इस तरह से आगे बढ़ रही है और हार्ट लाइन लास्ट में चलकर दो भागों में आपको बंटती हुई नजर आएगी। यहां पर आकर आपको एक और ब्रांच नजर आएगी और इस तरह से ये एक विष्णु चिन्ह बन रहा है जो बिल्कुल इनके गुरु पर्वत के ऊपर बनता हुआ दिखाई पड़ रहा है। इस तरह का वी सिंबल जिन लोगों की हथेली के ऊपर बनता है, ऐसे व्यक्ति अपने जीवन में काफी अच्छी तरक्की कर पाने में जरूर कामयाब होते हैं। लेकिन इसके बिल्कुल विपरीत अगर ऐसा व्यक्ति गलत रास्ते पर चलकर बेईमानी से गलत तरीके से धन कमाने की कोशिशें करने लगे तो जीवन में दिक्कतें आ सकती हैं और तरक्की रुक सकती है। ओवरऑल इनकी हार्ट लाइन सीधा इनके गुरु पर्वत तक पहुंचती हुई, जो इंडिकेट करती है कि ऐसे नेटिव आदर्शवादी होते हैं, धार्मिक प्रवृत्ति के होते हैं और दिल से धार्मिक होते हैं। आप यहां पर देख पाएंगे कुछ डाउनवर्ड ब्रांचेस और ओवरलैपिंग समय हार्ट लाइन में यहां पर 50 के राउंड एज में नजर आ रही हैं, जिस वजह से आगे चलकर नेटिव को ब्लड प्रेशर, थायराइड या कोलेस्ट्रॉल जैसी दिक्कतों का सामना भी जीवन में करना पड़ सकता है। ओवरऑल कोई मेजर इशू यहां पर इनकी हार्ट लाइन के जरिए नजर नहीं आ रहा। अगर हम बात करें इनकी माइंड लाइन की तो आप देख पाएंगे मस्तिष्क रेखा अच्छी लेंथ में है, बिल्कुल स्ट्रेट है, बहुत ही अच्छी मेमोरी को दर्शाती है। इस तरह की माइंड लाइन का होना इंडिकेट करता है कि नेटिव अपने शार्प माइंड की वजह से, अपने अच्छे स्किल्स की वजह से जीवन में निरंतर प्रोग्रेस कर पाने में कामयाब रहेगा। बात करते हैं इनकी जीवन रेखा की, तो आप यहां पर देख पाएंगे इनकी जीवन रेखा काफी अच्छी लेंथ में है। यहां से शुरू होने वाली यह रेखा आपको एक अच्छी लंबाई में नजर आएगी। इस तरह की जीवन रेखा का होना इंडिकेट करता है कि नेटिव की जो एज है लगभग 75 से लेकर 80 के बीच रहने की संभावनाएं रहेंगी। बहुत ज्यादा स्ट्रेस लाइंस का ना होना अच्छी हेल्थ को भी दर्शाता है। यहां पर आपको एक रेखा बिल्कुल जीवन रेखा के साथ साथ चलती हुई नजर आएगी। इस तरह की रेखा को मंगल की रेखा कहा जाता है और हाथ में मंगल रेखा का होना भले ही नेटिव को थोड़ा एग्रेसिव नेचर का बना सकता है, लेकिन यह रेखा नेटिव को जीवन में अच्छी संपत्ति बना पाने में कामयाब करती है। ऐसे व्यक्ति अपने जीवन में अपनी मेहनत के बलबूते पर काफी अच्छी प्रॉपर्टी बना पाने में कामयाब रहते हैं। बिल्कुल जीवन रेखा के अंत में आपको एक फिश का सिंबल बनता हुआ भी नजर आएगा। आप यहां पर देख पाएंगे कुछ इस तरह की रेखाओं से एक फिशनुमा आकृति आपको इनकी हथेली के लास्ट में बनती हुई नजर आएगी। इस तरह का फिश का सिंबल हथेली के केतु एरिया पे बनना दर्शाता है कि नेटिव को अपने जीवन में कई बार अचानक धन की प्राप्ति होगी। ऐसे व्यक्ति को इंश्योरेंस के जरिए, इनहेरिटेंस के जरिए, शेयर मार्केट या लॉटरी जैसी चीजों से बहुत अच्छा धन प्राप्त जीवन में कई बार होता है। ऐसा चिन्ह होने से नेटिव जीवन में कई बार लंबी दूरी की यात्राएं करता है और विदेश यात्राएं करने के मौके भी ऐसे व्यक्ति के जीवन में एक से अधिक बार आते हैं। बात करते हैं इनके शुक्र पर्वत की, आप यहाँ पर देख पाएँगे यह एरिया आपको काफ़ी उभरा हुआ नज़र आएगा। वीनस माउंट का उठा हुआ होना नेटिव को अपने जीवन में हर तरह की सुख सुविधाएँ दिलवाता है। ऐसे व्यक्ति के जीवन में हर तरह की लग्जरीज देखी जा सकती हैं, लेकिन यहाँ पर इस माउंट के ऊपर इस तरह की वरी लाइंस का होना रिलेशनशिप्स के लिए अच्छा नहीं माना जाता। ऐसी रेखाएँ होने से नेटिव को अपनी फैमिली लाइफ में और अपनी मैरिड लाइफ में दिक्कतों का सामना भी करना पड़ सकता है। अगर इनके चंद्र पर्वत की बात की जाए तो आप यहाँ पर देख पाएँगे चंद्र पर्वत का एरिया काफ़ी क्लियर है, लेकिन यहाँ पर एक बहुत ही हल्का तिल का चिन्ह आपको नज़र आएगा। चंद्र पर्वत के ऊपर अगर डार्क कलर का तिल हो तो नेटिव को बहुत परेशानियाँ देता है, लेकिन यहाँ पर बहुत ही हल्के कलर का तिल है, जिस वजह से नेटिव को थोड़ी बेचैनी और एंग्जाइटी जैसी समस्या का सामना करना पड़ सकता है। तो दोस्तों, ये कुछ एनालिसिस थे इनके हैंड के बारे में और मेरी कोशिश यही रहती है कि सभी सवालों के जवाब एक ही वीडियो के थ्रू दे पाऊँ, लेकिन फिर भी कोई ना कोई चिन्ह या सवाल रह जाता है तो इनसे रिक्वेस्ट है कि अगर इनका कोई क्वेश्चन पेंडिंग है तो मुझे WhatsApp पर मैसेज करें। मेरा वीडियो वॉच करने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद।